Only machines are consistent, human beings are not consistent, they can not be consistent. सुबह उठते के साथ ही घर वालों ने बोला दूध नहीं है, जाके दूध लेके आ जल्दी आ। अब तुम्हारा दिमाग खराब हो रहा है। जब भी आप अपने आप को सुधारने की कोशिश करते हैं ना, तब भसड़ हो जाती है लाइफ में। कंसिस्टेंसी पे फोकस नहीं करना है। आप में से बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि कंसिस्टेंसी पे बात करो भैया, कंसिस्टेंट नहीं रह पाते, तो आज की वीडियो में हम कंसिस्टेंसी पे बात करेंगे। सबसे पहले तो thanks to all of you जिन्होंने मेरे लास्ट वाले पॉडकास्ट पे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया जो मैंने बनाया था सोसाइटी में कैसे पावरफुल होते हैं। और आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग कि people would watch a 35 minute video seriously. पांच मिनट की वीडियो देखने में सबकी टट्टी निकल जाती है, तुमने 35 मिनट की वीडियो देख ली। वो पॉडकास्ट मैंने Spotify पे भी अपलोड कर दिया और आने वाले जितने भी मेरे पॉडकास्ट होंगे वो सारे मैं Spotify पे भी अपलोड कर दूंगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब बात करते हैं कंसिस्टेंसी पे। ये वीडियो शूट करने से पहले मैं शांति से बैठा था, सोच रहा था कि यार ऐसी क्या चीज है जो एक बहुत बड़ा लूप होल है। मैं बैठे बैठे जस्ट आंख बंद करके सिर्फ चिंतन कर रहा था और मेरे को एकदम से फक करके एकदम वो आया मेरे को दिमाग में कि अरे ये है भाई असली चीज। तो वीडियो के एंड में बताऊंगा कंसिस्टेंट रहने का क्या मतलब होता है कि एक सेट पैटर्न को बार बार रिपीट करना। आपको हर दो घंटे में खाना खाना है, आपको हर एक दिन ये काम करना है, आपको हर रोज ब्रश करना है। सेट पैटर्न पे कोई चीज रिपीटेडली करनी है, डेली बेसिस पे, हर दो दिन पे, हर एक हफ्ते में, हर एक महीने में, उसे हम कंसिस्टेंसी बोलेंगे। My observation is only machines are consistent, human beings are not consistent, they can not be consistent. ये वेस्ट का जो कचरा है ना, जो तुम्हारे दिमाग में घुसेड़ दिया है, वो बड़े बड़े जो आते हैं ना, वो वो करते हैं, वो गोरे गोरे से माइक के ऊपर कोट वोट पहन के, वो सब ड्रामेबाजी है। मशीन को आपने इनपुट दे दिया, मशीन उस तरीके से काम करेगी, एक सेट पैटर्न पे काम करेगी। जितने टाइम गैप के लिए आप मशीन को इनपुट देंगे वो मशीन अपने आप काम करती रहेगी। अब मैंने कहा इंसान कंसिस्टेंट नहीं हो सकते, इसका रीजन मैं बताता हूँ। मशीन के पास मन नहीं होता, इंसान के पास मन होता है। एक सबसे खतरनाक चीज जो अगर किसी के पास हो सकती है वो है उसका मन। अब मैं एग्जैक्टली वो बता रहा हूं जो इंसान के साथ होता है, जो मेरे साथ तुम्हारे साथ होता है लाइफ में। रात को आपने प्लान बनाया कि सुबह उठेंगे सात बजे और ये करेंगे वो करेंगे, पानी पियेंगे सबसे पहले, फिर ये थोड़ा खाएंगे, फिर अपना काम करेंगे। सुबह उठते के साथ ही तुमने देखा घर के अंदर कुछ लड़ाई हो गई, मोहल्ले के अंदर कुछ लड़ाई हो गई। सुबह उठते के साथ ही घर वालों ने बोला दूध नहीं है, जाके दूध लेके आ जल्दी जा। सुबह उठते के साथ ही तुम्हारे घर वाले ने बोला जा तेरे भाई की वैन निकल गई, जा उसको छोड़ के आ। अब तुम्हारा दिमाग खराब हो रहा है। तुम रात को एकदम सोए थे मस्त मोटिवेट होके कि अलार्म वलार्म लगाएंगे, सुबह उठेंगे काम करेंगे, होगी मट्टी पलित, हो गए कंसिस्टेंट। अब क्या होगा, अब तुम वो गुस्सा अपने घर वालों पे उतारोगे, अपने भाई पे उतारोगे, नहीं उतारोगे तो अपने अंदर उसको दबा करके रखोगे और फिर डिमोटिवेट होते रहोगे। यार रात को टाइम से सोए थे, प्लान बनाया था, सारा प्लान चौपट हो गया। मैं जब भी कुछ अच्छा करने जाती हूँ, मैं जब भी कुछ अच्छा करने जाता हूँ ना, जब भी मैं अपना टाइम टेबल, एक तो पता नहीं भाई जीवन की क्या बकचोदी है, जब भी आप अपने आप को सुधारने की कोशिश करते हैं ना तब भसड़ हो जाती है लाइफ में। आपने पूरा प्लान बनाया, चार्ट पेपर पे ढंग से लिखा कि अब हम ये करेंगे कल से, और उसके बाद हो गई भाई भसड़ लाइफ। जब तक तुम लाइफ में अपना कुछ पैटर्न नहीं बना रहे, कुछ नहीं कर रहे, तब तक कुछ नहीं होगा, तब तक कुछ नहीं होगा, तब तक तुम खुद ही अपने आप को परेशान करते रहोगे। जैसे ही तुम लाइफ में सीरियस की ओर बढ़ते हो, हो गया तुम्हारा काम भाई। आप कंसिस्टेंट नहीं हो सकते, क्योंकि आपकी जो लाइफ है ना पूरी की पूरी, वो आपके ऊपर डिपेंड नहीं करती है भैया। मशीन को कोई उठा के नहीं बोलेगा जा अपने भाई को छोड़ के आ, अपनी बहन को छोड़ के आओ, सिलेंडर खत्म हो गया सुबह सुबह उठ के सिलेंडर लगाओ, या सुबह सुबह दूध खत्म हो गया जाओ जाके डेयरी से दूध लेके आओ। Machine is independent, human beings are dependent. हमारे घर में हमारे आसपास लोग रहते हैं, हमारी लाइफ दूसरों से जुड़ी हुई है, हमारे लिए लाइफ है, जीवन है, और जीवन में कभी भी कुछ भी हो सकता है। कभी आपका खुद का मन नहीं करेगा, कभी आपकी तबीयत खराब है, कभी सिचुएशन ऐसी हो जाती है कि आप काम नहीं कर पाएंगे अपना, तो आप कंसिस्टेंट नहीं रह पाएंगे। आपने एक दिन उठा, आपने काम किया, अगले दिन फिर कुछ प्रॉब्लम हो गई, फिर आप अपने आप को डिमोटिवेट करते हैं, यार ये क्या हो गया, हमने तो प्लान बनाया था, मेरा तो जीवन ही ऐसा है, मैं तो कभी कुछ कर ही नहीं सकती, मैं तो कभी कुछ कर ही नहीं सकता। Then you are in that demotivation वाला फेज। फिर तुम इतना गंदा गिरते हो ना उस स्पाइरल लूप के अंदर, तो तुम बाहर नहीं निकल पाते उससे। फिर अब मैं तुम्हें बताऊंगा कि एग्जैक्टली होता क्या है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस। आपने प्लान बनाया कि मैं कल से सात बजे उठूंगी या उठूंगा, और उसके बाद में आपने प्लान किया कि अब हम ये करेंगे, उसके बाद अपना ये वाला काम करेंगे, फिर ये वाला, मतलब तुमने प्लान कर लिया पूरा। तुम सो गए, तुम उठे फ्रेश एकदम, गए चाय बना लेते हैं उसके बाद पढ़ेंगे। तुमने चाय चढ़ा दी अपनी, चाय बन रही है, चाय उबल रही है, तुम खड़े हुए हो खाली। तुमने देखा यार ऑटोमेटिकली क्या होगा, तुम्हारे हाथ में फ़ोन है भैया, वो फ़ोन चालू हो जाएगा। वो फ़ोन चालू होगा तो क्या होगा, Instagram खुलेगा, रील बाजी होगी, शॉर्ट्स खुल गए तो शॉर्ट्स बाजी होगी, फिर वो रील चलती रहेगी चलती रहेगी, चाय का पानी उबल रहा है, वो उबल उबल के गायब हो रहा है भैया, इवेपोरेट हो चुकी है, आधी पत्ती तो इवेपोरेट हो चुकी है, अदरक का आधा रस इवेपोरेट हो चुका है। तुम रील बाजी में लगे हुए हो क्योंकि वहां पे तुमको डोपामीन मिल रहा है ना, वो जो रील बाजी तुम कर रहे हो ना, वहां तुम्हारा दिमाग चला गया। उसके बाद जैसे तैसे पंद्रह बीस मिनट के बाद तुम अपने आप को रोकते हो कि यार नहीं यार बहुत टाइम हो गया, चलो काम करते हैं, चलो काम करते हैं। धीरे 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 ना वो डिमोटिवेशन का कीड़ा आना स्टार्ट हो चुका है अब, क्योंकि तुम्हारे दिमाग में तुम अंदर ही अंदर अपने आप को बोल चुके हो कि मैंने देखो पंद्रह मिनट रील चला ली, मैंने टाइम वेस्ट कर दिया। अभी तुम उसको फेस नहीं कर रहे हो, वो स्टार्ट हो चुका है अभी। अभी वो आएगा धीरे धीरे, भूत आएगा, अभी मैं दिखाता हूँ कैसे आएगा वो। तुमने चाय वाय डाली, तुम आराम से बैठे, उसके बाद तुमने देखा यार अब ठीक है, अब फोन रख देते हैं, बहुत हो गया, चाय पीते हैं, काम करते। तुमने अपनी चाय रखी, तुम अपना काम स्टार्ट करा, पढ़ाई का काम है या कोई भी ऐसा काम जो तुम्हारा मेन काम है, तुमने वो जो प्लान किया था वो तुम करने बैठे। आधा घंटा चालीस मिनट काम किया, उसके बाद में तुमने थोड़ा सा फोन चला लिया, क्योंकि तुम्हारे दिमाग के अंदर वो पूरा भर गया है ना, एकदम सैचुरेट हो चुका है दिमाग पूरा कि भैया अब बस की नहीं है, फट रही है दिमाग की। तो तुमने थोड़ा सा फोन चला लिया, वो फोन चलाया, वो आधा घंटा गया। अब जैसे ही तुमने अपना फोन बंद किया, थोड़ा सा टाइम बीत चुका है, आठ, साढ़े आठ, नौ, साढ़े नौ हो चुके हैं, ठीक है। अब तुम्हारे दिमाग में धीरे धीरे वो डिमोटिवेशन का कीड़ा बढ़ रहा है। चाय बनाते वक्त रील्स बाजी करी थी, उसका कीड़ा है, उसके बाद में ये जो काम करने के बीच में फोन चला लिया, वो आधा घंटा चालीस मिनट कहीं नहीं जाता भाई, एक बार तुमने चालू कर दिया तो। धीरे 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 सुबह हो गई, घर वाले उठ गए, शोर शराबा होने लग गया, घर वालों ने काम बोलने लग गए तुमको। तुम्हारा जो असली काम था जो तुम्हें सुबह उठ के करना था वो भी पूरा नहीं हुआ है। घर में सारे के सारे उठ गए, तुम्हारा काम आ गया जो तुम्हें करना है, जो तुम्हारी जिम्मेदारियां हैं अपने परिवार के प्रति, या जो भी तुम्हें और अपने अलावा कोई और काम करने हैं जो तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज है। अब क्या होगा, जब तुम वो काम कर रहे होगे ना, तुम्हारा उसमें मन नहीं लगेगा, क्योंकि तुम्हारा दिमाग तो यहाँ है कि मेरा तो काम ही नहीं हुआ।
सात बजे का प्लान बनाया था, ये तो दस बज रहे हैं, किया क्या मैंने? अब तुम पीछे जाकर के ट्रैक करते हो मैंने किया क्या। सात बजे मैं उठा, इतने बजे तक तो मैंने चाय बनाई, उसके बाद तो मैंने यही काम किया है, मैंने किया क्या है? कुछ भी नहीं किया। यहां से डिमोटिवेशन का भूत बड़ा होने लगता है तुम्हारा, वो पूरा दिन परेशान करता है तुमको। तुम्हें हल्का सा भी कोई घर वालों ने काम बोल दिया, भाई तुम्हारा दिमाग खराब हो जाएगा, तुम्हारा दिमाग खराब हो जाएगा। क्यों बोल रहे हो मुझे, क्यों बोल रहे हो, बिना मतलब में अननेसेसरीली तुमको गुस्सा आएगा उनके ऊपर, जबकि गलती उनकी नहीं है। तुम्हें कंसिस्टेंसी पे फोकस नहीं करना है, तुम्हें टाइम मैनेजमेंट पे भी फोकस नहीं करना है। ये आजकल बहुत ज्यादा यूट्यूब पे बैठे हैं ना गुरु, टाइम मैनेजमेंट का कोर्स खरीद लो, ये कर लो, वो कर लो, कुछ नहीं होने वाला भाई, सब पैसे कमाने का चक्कर है। एक सिंपल सी टिप दे रहा हूं फ्री की, अपनी प्रायोरिटी को मैनेज करो, टाइम को मैनेज मत करो, ना ही कंसिस्टेंसी के चक्कर में पड़ो, अपनी प्रायोरिटी पे काम करो बस। तुम्हें अब करना क्या है, तुम एक अपने दिमाग में एक वो पैटर्न बना लो या एक पेज पे लिख लो। मैं बार बार अपनी वीडियोस में बोलता हूं प्लीज लिख लो, लिख लो, लिख लो। आज सात बजे उठे, आज आपने काम किया, बढ़िया से काम किया आपने, कोई टाइम वेस्ट नहीं किया। अगले दिन ग्यारह बजे उठे, टट्टी निकल गई, अरे भैया ग्यारह बजे उठे हैं, ऐसे कैसे चलेगा, पूरा दिन बर्बाद हो जाता है ना। इसीलिए मैंने बोला था human beings can not be consistent. तुमको काम किस पे करना है? प्रायोरिटी पे करना है। आने वाले एक महीने में, आने वाले छह महीने में, आने वाले साल भर में वो ऐसी क्या बड़ी मेन चीज है जो मुझे अचीव करनी है। चाहे तुम कोई एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हो, चाहे तुम यूट्यूब पे वीडियोस बनाने का तुम्हारा कोई एम है, चाहे तुम्हारा कोई भी गोल है जो तुम्हें अचीव करना है, उसके लिए तुम्हें सबसे ज्यादा अमाउंट ऑफ टाइम, सबसे ज्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी किसको देनी है, जिसे एनर्जी मैनेजमेंट भी कहते हैं। आप प्रायोरिटाइज कर दो। सुबह उठते के साथ ही अब आपको करना क्या है, उठते के साथ ही नाउ ये काम समय लगेगा, प्लीज प्लीज समय लगेगा, इसको एक दिन, दो दिन, तीन दिन, हफ्ता भर करो। एक दिन ग्यारह बजे भी उठ गए कोई बात नहीं, सेल्फ सैबोटाज नहीं करना है, मतलब अपने आप को गिरा हुआ महसूस नहीं करना है। ग्यारह बजे भी उठ गए कोई बात नहीं, मेन काम होना चाहिए। एंट्रेंस एग्जाम के लिए कितने घंटे पढ़ना था, चार घंटे पढ़ना था, पांच घंटे पढ़ना था, निकालो टाइम निकालो भैया, मेन काम तो हो गया ना, कोई बात नहीं, छोटे मोटे काम नहीं हुए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पर अपनी लाइफ का जो मेन एम था, मेन गोल था, उससे रिलेटेड तो काम हो गया ना। जैसे तैसे करो करो, उससे होगा क्या, तुम्हारे दिमाग में अल्टीमेटली एक फीडबैक मैसेज जाएगा कि मेन काम तो हो गया। मोटिवेशन आएगा, अच्छा लगेगा तो डोपामीन लेवल राइज करेगा, तो तुम्हें अच्छा लगेगा, तो तुम अगले दिन भी सात बजे उठो, कोई फर्क नहीं पड़ता अगर तुम लेट उठ गई तो कोई बात नहीं। अपने आप को क्यों डिमोटिवेट फील करवाते हो यार, मशीन थोड़ी ना हो। अब देखो जो मैं हैबिट की बात कर रहा हूं वो कैसे बनेगी। सुबह उठते के साथ ही सबसे पहले अपने आप को बोलो, उठते के साथ ही सात बजे हैं, सवा सात, साढ़े सात, जैसे भी आंख खुलती है, अब मुझे इस वक्त क्या करना है। सबसे पहले तो आधे घंटे के अंदर अंदर, आधे घंटा पौना घंटा जो भी तुम्हें फ्रेश होने के लिए चाहिए, पानी वानी पी लिया, मुंह हाथ धो लिया, अपनी चाय कॉफी जो भी बनाना है बना लिया। मैं अपना फोन साइड में रख दूंगा। अपने पास तो पहले फोन, पहली बात तो फोन रखो ही मत, क्योंकि होता क्या है शुरुआत में आपको अपने आप को फोन से दूर रखना पड़ेगा, क्योंकि ना ये जो सीधा हाथ है ना, अपना हाथ जगन्नाथ, मैं फोन के लिए बात कर रहा हूं, है ना। आप फोन को, ये एक पैटर्न बना हुआ है, पता है, वो जो तुम्हारा ब्रेन वायर्ड हो गया है ना, तो तुम्हारा हाथ अपने आप ही फोन पे जाता है। तुमने कभी नोट किया है? तुम अपना काम कर रहे हो रैंडमली, कुछ नहीं होगा ना तो बस तुम, मेरा फोन किधर गया, कुछ नहीं होगा ना, बस तुम रैंडमली लॉक स्क्रीन का बटन दबा के ही ऐसे बस ऐसे खोल के बंद कर दोगे अपने आप ही। कोई लेना देना नहीं है, कोई फोन नहीं आया, कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, कोई वाइब्रेशन नहीं, कुछ भी, बस एक चुल है, बस इसको दबाना है। ये आदत बन गई है। अब ये तुम कॉन्शियसली नहीं कर रहे हो, your brain has been wired, you fucking assholes, sorry भाई, तुम्हारा दिमाग वायर्ड हो चुका है। ये चीज़ मैंने अपने साथ ऑब्जर्व करी है और मैं सिर्फ वही बातें अपने चैनल पे शेयर करता हूं जो मैं खुद एक्सपीरियंस कर चुका हूं। अपने फोन को दूर रखोगे तो क्या होगा, एक अंदर से ना आग लगेगी तुम्हें कि यार कुछ मिसिंग है, कुछ मिसिंग है। वही है ना वो जो चूल मच रही है दिमाग को कि यार फोन उठाना है, फोन उठाना है, रील देखनी है, कुछ तो कुछ तो करना है। वो तुम्हें एक दिन परेशान करेगा, मेंटल पेन होगा, इट विल हर्ट. अब तुम्हें यहाँ पे ऑब्जर्व करना है कि पढ़ते पढ़ते ना मेरे दिमाग की फट रही है, क्यों? क्योंकि इसकी हैबिट बन गई है, इसको हर दस मिनट में फोन की नोटिफिकेशन चेक करनी है। तुम अपने आप को अपने आप से अलग कर दो। अब यहाँ पे मैं spirituality को बीच में ले आया, अपने आप को अपने दिमाग से अलग कर दो। देखो अपने दिमाग को, अपने मन को देखो क्या चल रहा है। हाँ देखो देखो देखो, इसकी ऐसी तैसी हो रही है, इसको फोन चाहिए। देन तुम अपना सारा एक घंटा, दो घंटा, डेढ़ घंटा, तीन घंटा जो भी तुम्हें देना है उस टेबल पे, जो भी तुम्हारा, जहां पे भी तुम काम करते हो बैठ करके, वहां पे तुम काम करो। उसके बाद जब तुम हटोगे ना अंगड़ाई लेके एकदम, अपना मेन जो काम है, जो प्रायोरिटी पे तुमने सबसे टॉप मोस्ट प्रायोरिटी पे रखा है, उसको सबसे पहले खत्म कर लिया। मोटिवेशन आएगा, मोटिवेशन आएगा। टॉप मोस्ट प्रायोरिटी पे जो काम था वो खत्म हो गया, सेकंड नंबर पे जो काम है वो कर लो। मोस्ट प्रायोरिटी से लीस्ट प्रायोरिटी की तरफ जाने वाले जो भी काम है वो धीरे धीरे अपने निपटाते रहो। इससे होगा क्या, अगर तुम्हारे छोटे मोटे काम पूरे नहीं भी हुए, अगर तुमने अपनी डाइट नहीं भी बनाई, अगर तुमने पानी की बोतलें नहीं भी भरी, अगर तुम अपने घर में दूध लेके नहीं भी आए, डांट पड़ेगी, सह लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगले दिन काम कर देना। डांट तो वैसे भी खाते ही रहते हो सारा दिन, क्या जा रहा है, तुम्हारी तो हरकतें ऐसी ही हैं घर में। लेकिन एक चीज का अंदर एक गर्व रहेगा कि यार मेन काम अपन ने किया। ये वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर आप ऐसे इंसान हैं जो क्रिएटिव फील्ड से बिलोंग करते हैं, पेंटिंग करते हैं, डांस करते हैं, म्यूजिक है, इस तरह का कोई काम है जिससे कला का लेना देना हो, कला में क्या चाहिए? इमेजिनेशन चाहिए, अपनी सोल से कनेक्शन चाहिए। क्रिएटिव लोग जब बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन होने की कोशिश करते हैं तो उनकी क्रिएटिविटी निकल के नहीं आती है। क्रिएटिविटी के लिए तुमको शांति चाहिए, साइलेंस चाहिए, समय चाहिए, चीज़ें क्लिक होती हैं, तुम्हें कुछ चीज़ें समझ में आती हैं, तुम किसी चीज़ को देखते हो, उसको ऑब्जर्व करते हो, वो तुम्हारे दिल में घर कर जाती है वो चीज़, तब जाके कुछ नया कैसा बड़ा क्रिएटिव निकल करके आता है जो दुनिया देखती रह जाती है। उसके लिए तुम अपने दिमाग को प्रेशराइज नहीं कर सकते कि अभी दो घंटे में करके देना है, तीन घंटे में करके देना है। इसीलिए तो जितने भी लोग जॉब कर रहे हैं बेचारे, उनकी क्रिएटिविटी का भाजी बला हुआ पड़ा है, क्योंकि उनको शांति चाहिए यार। क्रिएटिविटी के लिए you need silence, you need time.
और डिसिप्लिन में क्या है? डिसिप्लिन में दो घंटे में ये करना है, तीन घंटे में ये करना है, पाँच घंटे में ये करना है। तो क्रिएटिव लोग जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन अगर हो जाएंगे तो उनकी जो कला है ना वो खत्म हो जाएगी। The more creative you are the less disciplined you will be, and the more disciplined you are the less creative you will be. Simple सा हिसाब है। अब जीवन में मान लो तुम्हें उस चीज़ से पैसा कमाना है, अब तुम क्या करोगे? ऐसा तो है नहीं कि तुम भैया सालों साल बैठे हुए हो और बनाए जा रहे हो कुछ एकदम कलात्मक, अपनी दीवारों को पेंट कर दिया और आएगा पैसा जब आएगा, ऐसा तो नहीं है ना भाई। पेट पालने के लिए पैसा चाहिए कि नहीं चाहिए? चाहिए। अब क्योंकि मैं यूट्यूब पे हूँ तो यहाँ पे कंसिस्टेंसी चाहिए और मैं क्रिएटिव हूँ, और अभी मैंने कहा है क्रिएटिविटी प्लस कंसिस्टेंसी और डिसिप्लिन इज इक्वल टू टट्टी। तो इस चीज़ को बैलेंस बनाना पड़ेगा ताकि निकल के टट्टी ना आए, सोना आए। उसके लिए क्या करना पड़ेगा? प्रायोरिटी सेट कर दो। मैं अपनी प्रायोरिटी सेट करता हूँ भाई, भाड़ में जाए मेरे घर के सारे काम, भाड़ में जाए बाकी सारे काम, मेरे पहले मेन दो काम क्या है। पहला, मैं कंटेंट क्रिएटर हूं, मुझे कंटेंट क्रिएट करना है, मुझे अपनी वीडियोस टाइम पे डालनी है। दूसरा, मैं एक टीचर हूं तो मुझे पढ़ाना है टाइम से, तो मुझे उस तरफ भी ध्यान देना है। और तुमने सबसे ज़्यादा हाईएस्ट प्रायोरिटी पे जो काम थे उन्हीं में तुमने अपना टाइम नहीं दिया, तो तुम क्या करोगे जीवन में? अब आएगा मज़ा, ध्यान से सुनना। जो चीज़ मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताई थी कि मैंने कुछ ऑब्जर्व किया वो मैं बताता हूँ। जब तुम अपने आप को ये कहते हो ना कि मुझे ये काम करना है, सुबह उठ के ये काम करना है, like when you are focus on your work कि ये करना है, ये करना है, ये करना है, दिमाग पता है क्या बोलता है? कर लेंगे, थोड़ी देर फोन चला लेते हैं, कर लेंगे, चलो किचन में जाके कुछ बना लेते हैं पहले, कर लेंगे, चलो एक वीडियो आई है वो देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, कर लेंगे, ग्रुप पे कुछ ऑडियोज हैं चलो वो सुन लेते हैं पहले। बट अगर तुम ये ना कह करके अपने आप को ये कहो ना, ये नहीं करना है, फोन नहीं चलाना है, किचन में जाना है, फालतू वक्त बर्बाद नहीं करना है, and you have to repeat it. आपको रिपीट करना पड़ेगा इस चीज को हफ्ता दस दिन तक। न्यूरोप्लास्टिसिटी का नाम सुना है? उसका मतलब है कि आपका दिमाग फ्लेक्सिबल है, आपका दिमाग ग्रो होने के लिए बना है, इट इज फ्लेक्सिबल. उसको जैसे ढालोगे वो वैसे ढल जाएगा। बचपन से लेके आज तक तुमने पैंट पहनी, निक्कर पहनी, चड्डी पहनी, जो भी पहना, कभी सोचते हो मैं कौन सा पैर उठाऊं? नहीं ना, क्योंकि बचपन से लेके आज तक लगातार तुमने वो सेम काम किया है। जब तुम छोटे थे तब तुम्हारी मम्मी या पापा तुम्हें पैंट पहनाते थे कि बेटा पहले ये पैर डाल फिर ये पैर डाल, तो जो तुम्हारी हैबिट बनती चली गई, अब तुम्हें सोचना ही नहीं पड़ता। अब तो तुम पता नहीं सोच कुछ और रहते हो लेकिन पैंट पहन लेते हो। क्या चीज करनी है उस पर फोकस मत करो। पहले सुबह उठते ही पहले ही अपने दिमाग को ये चीज बता दो, उसको पहले ही ऑर्डर दे दो कि भाई ये दो तीन काम नहीं करने हैं, अब तू देख ले। तुम अपने दिमाग को ये बोलो ही मत क्या करना है, अपने आप को सिर्फ ये बोलो क्या नहीं करना है। किसी को पर्सनल कंसल्टेशन चाहिए, डिस्क्रिप्शन के अंदर Instagram हैंडल है, वहां जाके मुझे डीएम करो। रियल लाइफ में मैं कैसा हूं, क्या काम करता हूं, क्या खाता हूं, क्या पीता हूं, अगर आपको ये सब देखना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है Vlog Channel का, आइए वहां पे भी मिलिए हमसे।